कुछ दिनों पहले yuzvendra chahal ने एक शॉकिंग इंसिडेंट रिवील किया था कि 2013 के आईपीएल सीजन में एक ड्रंकन प्लेयर ने उन्हें एक होटल रूम के फिफ्टींथ फ्लोर के बालकनी से गिराने की कोशिश की थी। You know, उन्हें हंग कर दिया गया था और गिराने की कोशिश की थी, अगर हाथ छूट जाता तो फिफ्टींथ फ्लोर से सीधा नीचे गिरते, राइट। लेकिन उसके बाद बहुत सारे you know, uh, former players ने या फिर कह सकते हैं बहुत सारे उनके फैंस ने ये डिमांड की है कि आप उस प्लेयर का नाम बताएं, क्योंकि ये दरअसल गलत है, राइट। लेकिन yuzvendra chahal ने अभी तक किसी का भी नाम नहीं लिया। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि वो प्लेयर है कौन। है, तो एक कमाल का वीडियो होगा। So without any delay let's start this video. तो उस प्लेयर को आइडेंटिफाई करने से पहले हमें मुंबई इंडियंस की स्क्वाड को देखना पड़ेगा जो कि 2013 में थी, राइट। तो आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा 2013 की स्क्वाड मुंबई इंडियंस की, राइट। यहाँ पे आपको बहुत सारे प्लेयर्स दिख जाएंगे, बहुत सारे, राइट। अ, यहाँ पे बहुत सीनियर प्लेयर्स है, बहुत सारे जूनियर प्लेयर्स है, बहुत सारे फॉरेन प्लेयर्स है, राइट। लेकिन यहाँ से एक आइडिया नहीं मिलता कि you know किसने किया था, कोई आइडिया नहीं मिलता क्योंकि yuzvendra chahal ने खुद ने ही नाम रिवील नहीं किया, राइट। तो बात करते हैं और एक इंसिडेंट 2011 की जो कि yuzvendra chahal के साथ घटी थी। राइट? ये इंसिडेंट भी yuzvendra chahal ने you know एक podcast में शेयर किया था। इस इंसिडेंट में yuzvendra chahal ने कहा था कि 2011 में जब हमने चैंपियंस लीग टूर्नामेंट जीता था, उसके बाद एक चेन्नई के होटल रूम में you know Andrew Symonds काफ़ी ड्रंक थे, राइट। एंड्रू साइमंड्स काफ़ी ड्रंक थे और उन्होंने और जेम्स फ्रैंकलिन ने मुझे बांध कर रखा था, मेरे हाथों को बांध कर रखा था, मेरे पैरों को बांध कर रखा था और मेरे मुंह पर टेप लगा दी थी, ए, और पूरी रात किसी को इस बात की भनक नहीं थी। सुबह जैसी हुई एक, अ, क्लीनर वहाँ पे आई और उन्हें मैं इस कंडीशन में दिखा और फिर उन्होंने मुझे फ्री किया, राइट। मतलब पूरी रात yuzvendra chahal वैसे ही गिरे थे। इन दो इंसिडेंट्स में तीन चीज़ें कॉमन है। दोनों में yuzvendra chahal को तंग किया गया है, दोनों में जिसने तंग किया है वो ड्रंक था, और दोनों में जो एक चीज़ कॉमन है और एक चीज़ कॉमन है वो है जेम्स फ्रैंकलिन। जी हाँ, क्योंकि एंड्रू साइमंड्स को अगर आप देखेंगे तो वो 2011 के स्क्वाड में थे चैंपियंस लीग के, लेकिन 2013 में जो मैंने आपको स्क्वाड बताई वहाँ पे एंड्रू साइमंड्स नहीं है, लेकिन जेम्स फ्रैंकलिन जो कि 2011 में थे और 2013 के भी स्क्वाड में है। अब एज ए क्रिकेट फैन हमें लग सकता है कि यार जेम्स फ्रैंकलिन 2011 में भी उन्होंने ऐसा किया था और 2013 में वो स्क्वाड में है, तो शायद उन्होंने ही ऐसा किया होगा, तो लग तो सकता है। लेकिन yuzvendra chahal ने you know name reveal किया नहीं है, अभी तक नहीं किया। ए, और ये कहना गलत होगा क्योंकि वो 2011 की बात है और ये 2013 की बात है, राइट। तो कोई सिमिलैरिटी है नहीं डायरेक्टली, राइट। तो ये कहना दरअसल गलत होगा कि जेम्स फ्रैंकलिन ने ऐसा किया होगा, राइट। तो आपको क्या लगता है किस प्लेयर ने ऐसा किया था, मुझे कमेंट सेक्शन में बताएगा। आपसे बात होगी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.